Thank you Lord, hallelujah, glory to God. प्रभु यीशु मसीह के नाम में सभी को प्यार भरा जय मसीह की। परमेश्वर आप सबको बहुत आयत की स्वर्गीय बरकतें और आशीष प्रदान करें। यीशु की जीवन क्रम की हमारे श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हुए प्रभु यीशु मसीह की इस धरती के ऊपर अपने उनके जीवन और उनकी सेवकाई के दिन और किस प्रकार से वे जिए हैं, किस प्रकार से वे कार्यों को किए हैं, कैसे चिन्ह और कैसे चमत्कार प्रभु ने दिखाई हैं, इन सारे विषयों की ओर अपनी दृष्टि को ले जाते समय यीशु मसीह की प्रथम वर्ष की समाप्ति के पास हम पहुँच चुके हैं, जहाँ पर यीशु मसीह अपनी सेवकाई को आरंभ किए हुए पूरे एक साल होने को है और अंतिम एक चमत्कार के साथ में उनकी एक साल यहाँ पर समाप्त होती है। उस वचन की ओर जाकर हमारे ध्यान को ले जाने से पहले आइए अपने आप को प्रभु के हाथों में समर्पण करते हैं, मिलकर दुआ करते हैं। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, धन्यवाद, स्तुति, प्रशंसा, महिमा, गौरव, आदर, सम्मान आप ही को प्रभु जी समर्पित करते हुए हम अपने आप को दीन और नम्र करते हैं। दिया हुआ सुंदर से समय के लिए, सौभाग्य के लिए आपको शुक्रिया करते हैं। पवित्र शास्त्र के लेखों के माध्यम से यीशु मसीह के जीवन क्रम को हम जिस प्रकार से ध्यान कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं और साथ ही साथ में परमेश्वर हम मनन कर रहे हैं ताकि प्रभु हमारी आत्मिक जीवन परमेश्वर आपकी ओर प्रभु जी झुके और आपकी ओर प्रभु जी बढ़े। इस प्रकार से परमेश्वर हम आपको प्राप्त कर पाए, आप हमारे अपने हो सके और हम परमेश्वर आपको प्राप्त करते हमारे जीवन को आपके समान, आपके स्वरूप में प्रभु जी आपकी समानता में बना पाए। धन्यवाद करते हैं खुदा हमारे सुंदर से समय में प्रभु जी आपके दिव्य सानिध्य और उपस्थिति जो हमारे बीच में रखी है और आप हमसे बातें कर रहे हैं। सारी आदर सम्मान महिमा आपको देते हुए आत्मा का अभिषेक के लिए, बरकतों के लिए फिर से एक बार आपको स्तुति करते हुए हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस प्रार्थना को मांगते हैं, सुन और कबूल कर पिता, आमेन, आमेन, आमेन। आइए हमारे ध्यान को हम पवित्र शास्त्र की ओर लेकर चलते हैं। मरकुस के सुसमाचार दूसरे अध्याय में लेकर चलते हैं, जहां पर यीशु मसीह एक झोले के मारे व्यक्ति को चंगा करते हैं। और यीशु मसीह इस झोले के मारे व्यक्ति को चंगा करते समय वहां पर एक विशेष ध्यान भी उनकी आकर्षित होती है और किस प्रकार से यीशु मसीह ने उन लोगों की सराहना की है जिन्होंने इस व्यक्ति को यहां पर लेकर आए हैं। मरकुस के सुसमाचार दूसरे अध्याय की प्रथम वचन से पढ़ते हैं। कई दिन के बाद वह फिर कफरनहूम में आया और सुना गया कि वह घर में है। फिर इतने लोग इकट्ठे हुए कि द्वार के पास भी जगह न मिली और उन्हें वचन सुना रहा था। और लोग एक झोले के मारे को चार मनुष्यों से उठवाकर उसके पास ले आए, परंतु जब वे भीड़ के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्होंने उस छत को जिसके नीचे वह था खोल दिया और जब उसे उघेड़ उघेड़ चुके जब उसे उधेड़ चुके तो उस खाट को जिस पर झोले के मारे व्यक्ति पड़ा हुआ था उसे लटका दिया। यीशु ने उनका विश्वास देखकर और झोले के मारे हुए से कहा, हे पुत्र, तेरे पाप क्षमा हुए। तब कई एक शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे कि मनुष्य कौन है, क्या क्यों ऐसा कहता है, यह तो परमेश्वर की निंदा करता है, परमेश्वर को छोड़ और कौन है जो पाप क्षमा कर सकता है। यीशु ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने मन में ऐसे विचार कर रहे हैं और उनसे कहा, तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो? सहज क्या है? क्या झोले के मारे इस व्यक्ति से कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए हैं, या ये कहना कि उठ अपनी काट उठाकर चल फिर? परंतु जिससे तुम जिस ओके परंतु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृथ्वी के ऊपर पाप क्षमा करने की अधिकार है। उसने झोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझसे कहता हूं, उठ, अपनी खाट उठाकर अपना घर चला जा। और वह उठा और तुरंत खाट उठाकर और सबके सामने से निकल कर गया, निकल कर चला गया। पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बड़ाई करने लगे और ये कहने लगे कि हमने ऐसे कभी नहीं देखा है, हमने ऐसा कभी नहीं देखा है। यीशु मसीह एक घर पर बैठे हुए थे कफरनहूम में, जहां पर कुछ लोगों ने झोले के मारे उस व्यक्ति को लेकर आया था और उसे लाने के बाद यीशु मसीह के सामने उन्हें लेकर जाना चाहते थे, लेकिन घर पर प्रवेश करने का, घर के भीतर जाने का कोई मार्ग ना था, क्योंकि सब लोगों को बहुत ही बड़ी, बहुत ही बड़ी सी भीड़ वहां पर इकट्ठी हो गई थी और उस भीड़ के कारण जो सब लोग घर पर बैठे हुए थे यीशु मसीह के उपदेशों को सुन रहे थे, यीशु मसीह उन्हें सिखा रहे थे। सो सीखने वाले, सुनने वाले किसी रोगी को भीतर जाने को नहीं मौका दे रहे थे। तो जिन लोगों ने उन्हें उस उठाकर वहां से लेकर आया था, उन लोगों ने देखा है हमें किसी न किसी तरह से इनको यीशु के सामने लेकर जाना है। तो घर पर जाते हैं, उस घर के छत पर चले जाते हैं। छत पर जाने के बाद उसे खोलकर उस खाट को सीधा यीशु मसीह के सामने उतार देते हैं। जब यीशु मसीह के सामने उतार देते हैं, यीशु मसीह ने उनका विश्वास देखा है और उनके विश्वास की सराहना किया है। और साथ ही साथ में यीशु मसीह ने झोले के मारे व्यक्ति से कहा है, हे पुत्र उठ, क्योंकि तेरे पाप क्षमा हो चुके हैं। तेरे पाप क्षमा हो चुके। इस बात को सुनते ही वहां पर कुछ बैठे हुए शास्त्री, कुछ लोग कहने लगे आपस में, ये कौन है और ऐसा, ऐसा क्यों कहता है? क्योंकि पाप क्षमा करने का अधिकार तो सिर्फ परमेश्वर का है, और क्यों कर यीशु कहता है कि पाप का क्षमा हो चुके हैं। यीशु मसीह ने इनकी बातों को अपने ही मन में जान लिया, पहचान लिया और तुरंत अपने मन में जैसे उनको एहसास हुआ उनसे कहने लगा, मैं तुमसे एक बात पूछता हूं, क्या सहज है कि इस व्यक्ति से यह कहना कि तेरे पाप क्षमा हो चुके, यह सहज है, या फिर यह कहना कि अपना काट उठाकर चल पड़?
यीशु मसीह ने दो कार्य किए हैं। पहला, यीशु मसीह ने कहा कि तेरे पाप क्षमा हुए हैं। ये तो हम भी कह सकते हैं, आप भी कह सकते हैं, हम सब भी किसी न किसी से कह सकते हैं कि जाओ प्रभु तुम्हारे साथ हैं, प्रभु तुमको आशीष देगा, जाओ प्रभु तुम्हें चंगा कर देगा। ये तो हम भी कह देंगे, बहुत सहज है ये बात, बिल्कुल सरल है। अगर आपके पास कोई आते हैं और आप उनका मन को तोड़ना नहीं चाहते, उनकी मन को रखना चाहते हैं, आप उनसे कहते हैं निश्चय आपका भला होगा, जाओ, आसानी से कह देते हैं। लेकिन क्या हम उस व्यक्ति की भला कर पाते हैं? भलाई के विषय में कहना और भलाई करना दोनों में बहुत अंतर है। और इसी अंतर को यीशु मसीह उनसे पूछते हैं। अब मैं तुमसे सवाल पूछता हूं, मुझे उत्तर दो, क्या सहज है कि इस व्यक्ति से कहना या फिर किसी व्यक्ति से भी कहना कि जाओ तुम्हारे पाप क्षमा हो चुके हैं, या फिर अपने काट उठाकर चल पड़ो, अपनी काट उठाकर चल पड़ो। सोचे कि आप किसी सभा में बैठे हुए हैं और उस सभा में आप, आपके सामने किसी ने एक झोले के मारे व्यक्ति को किसी प्रकार ठहराया, सब लोग देख रहे हैं, वो चल नहीं सकता है, उठ नहीं सकता है, वो हिल नहीं सकता है, क्योंकि उसके शरीर के अंग सब मृत हो चुके हैं। इसीलिए वो उसे, उसे किसी और को उठाकर लेकर आना पड़ा, उसे किसी और की सहारे की जरूरत पड़ी है। जब ऐसे व्यक्ति की सहारे की जरूरत पड़ी है तो उस समय उस व्यक्ति से कहा जाएगा, आपने अगर कह दिया कि चलो मैं तुमसे कहता हूं उठो अपना काठ उठाओ, उठो अपना काठ उठाओ, या फिर खड़े हो जाओ। अगर वो व्यक्ति खड़ा नहीं हुआ, उठ नहीं पाया, आपकी कितनी अपमान की बात होगी। इसके आगे आपके शब्दों को कौन सुनेंगे? अपमान तो होगी, आपकी निंदा तो होगी, साथ ही साथ में लोग आपका विरोध भी करेंगे और आपकी बदनामी यहां से वहां फैल जाएगी। देखो ये मनुष्य सिर्फ खाली शब्द बोलता है और इसके भीतर कोई सामर्थ्य नहीं है। लेकिन यीशु मसीह उनके भीतर शब्द भी हैं और शब्दों में सामर्थ्य भी है, सामर्थ्य के साथ अधिकार भी है। इसलिए बहुत से लोग कहने लगे ये अधिकार इनके पास कैसी आई है, ये सामर्थ्य इनके पास कैसी आई है, कैसी अधिकार। जब यीशु मसीह ने कहा, दोबारा उस व्यक्ति को देखकर कहा उठ अपनी काट उठाकर घर चला जा, वो सबके सामने से उठकर चलने लगा। वो सबके सामने से उठकर चलने लगा। जब वो सबके सामने से उठकर चलने लगा तब सब देखकर चकित हो गए हैं, सब आश्चर्य करने लगे हैं और परमेश्वर की बड़ाई करते हुए कहने लगे, ऐसा हमने कभी नहीं देखा है, ऐसा तो हमने कभी नहीं देखा है। आज सिर्फ अगर मेरे यहां से खाली शब्द आपके पास आते हैं, मान लेते हैं कि आप में से कोई बीमार पड़े हैं, आप में से कोई रोगी पड़े हैं, मैं खाली शब्द आपके पास नहीं आएंगे, क्योंकि परमेश्वर अपनी अभिषेक को, अपने सामर्थ को आपके पास लेकर आ रहे हैं। परमेश्वर अपनी शक्ति के साथ में आपको दर्शन दे रहे हैं। परमेश्वर अपनी सामर्थ्य के साथ में, अपनी चंगाई के साथ आपके सामने आ रहे हैं।
आपकी कोई भी बीमारी क्यों ना हो, आपकी कोई भी रोग क्यों ना हो, आपकी कोई भी समस्या क्यों ना हो, अपंग ही क्यों ना हो, यीशु मसीह के नाम से आपके पर सामर्थ्य को जब प्रकट करते हैं, इसी वक्त अपनी चंगाई को आप प्राप्त करें। आप इसी वक्त अपनी तंदुरुस्ती को प्राप्त करें। आपके भीतर की सारी नकारात्मक शक्तियां, आपके भीतर के सारे रोग शक्तियां यीशु के नाम से बाहर हो जाते हैं, क्योंकि परमेश्वर के समान में सामर्थ्य है। और परमेश्वर सामर्थ्य कार्य को करते हैं, न केवल सिर्फ प्रभु वचन को बोलते हैं, हे पुत्र उठ, अपना काट उठा और चल पड़। अगर आप भी इस प्रकार की स्थिति में पड़े हैं, उठ नहीं पाते हैं, चल नहीं पाते हैं, मानसिक रूप से हो, शारीरिक रूप से हो, परमेश्वर अब भी इसी समय आपके भीतर एक चंगाई को लेकर आ रहे हैं। आपके सामने जो अंधकार की भविष्य नजर आ रही है, परमेश्वर उसे तेजोमय कर रहे हैं। परमेश्वर उसे भी प्रकाश को लेकर आ रहे हैं, अपनी दिशा को लेकर आ रहे हैं। परमेश्वर आपके साथ है, आपसे बातें कर रहे हैं। लोगों के संदेहों को, लोगों के अपशब्दों को आप सुनकर अपने विश्वास को ना खोए, वरन परमेश्वर की बातों को सुनकर उनके विश्वास में चले, उनके सामर्थ्य में चले। प्रभु यीशु मसीह के नाम से इसी वक्त चंगाई, इसी वक्त सामर्थ्य को प्राप्त करें। आइए दुआ करते हैं। सर्वशक्तिमान पिता परमेश्वर, प्रभु यीशु मसीह के नाम से फिर से एक बार आपकी दुहाई देते हैं, आपकी महिमा करते हैं, आपकी गौरव करते हैं। हमारे परिजन जो आपके वचनों को सुन रहे हैं, उनमें से कोई भी कमजोर क्यों ना हो, कोई भी अपंग क्यों ना हो, कोई भी बीमार क्यों ना हो, किसी प्रकार से परमेश्वर शारीरिक रूप से हो, मानसिक रूप से हो, वे दब चुके हैं, मृत स्थिति में पड़े हुए हैं। प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रभु हम यहां से दुआ करते हैं, परमेश्वर अपनी चंगाई, परमेश्वर अपनी सामर्थ्य, परमेश्वर अपनी ताकत इसी वक्त उनके ऊपर भेजने के लिए दुआ करते हैं। अपने अगुवाई में, अपनी अगुवाई में चलाए, अपनी अगुवाई में चलाइए। देह के एक एक कण को छू लीजिए, एक एक कण को छू लीजिए, एक एक अंग को छूने के लिए दुआ करते हैं परमेश्वर। प्रभु इसी समय, इसी समय उनको छुटकारा प्रदान करें। धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। हर एक व्यक्ति को प्रभु जी अपने सामर्थ्य से भरा है, शक्ति से भरा है, चंगाई छुटकारे से भरा है। हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस दुआ को मांगते हैं, सुन और कबूल कर पिता, आमेन, आमेन, आमेन। परमेश्वर आप सबको ढेरों आशीष प्रदान करें। आपका शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आध्यात्मिक रूप से, आर्थिक रूप से हर जगह पर परमेश्वर आपको स्वतंत्र रखे, आपको तंदुरुस्त रखे। आपकी वो परमेश्वर की कृपा हमेशा हमेशा बरकरार हो। आशीषमान हाथ निरंतर आप ही के ऊपर रखें। हमारे इसी दुआ और कामना के साथ यहाँ पर आज की इस समय को समाप्त करते हैं। कल मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, दूसरों का भी ख्याल रखिए। God bless you.